नमस्कार दोस्तों दोस्तों इस वीडियो में हम आपको बताएंगे सूट की आस्तीन की स्लीव डिज़ाइन जो कि न्यू तरीके की है। तो आस्तीन की नाप कुछ इस तरीके की है। उसके बाद हमको एक लार्ज चूड़ी लेना है। चूड़ी लेने के बाद आपको इस तरीके से निशान लगा लेना है उस पर। इस तरीके से निशान लगाने के बाद इसको हम कट कर लेंगे, जैसे ये गुलाई में है इसी तरीके से। तो इस कैनवस को गुलाई में ही जस्ट इसको बिल्कुल कट करना है। तो ये हमने कट कर दी। अब हमको क्या करना है, इस तरीके से इसको निकाल लेना है। तो ये हमने निकाल लिया इसको। अब हम क्या करेंगे, अब हम इसको एक कपड़े पे जड़ लेते हैं गुलाई में, जैसा ये है वैसे ही। तो सिंपल सा ये काम कंप्लीट होने के बाद इस कपड़े को कट कर देते हैं। कट करने के बाद इसको मोड़ लेंगे। इसको मोड़ने के बाद इसका जो फालतू का मार्जिन है उसको काट देना है। तो इसको इस तरीके से मोड़ते हुए चले जाएंगे। अब हम इसको बनाते हैं आस्तीन में। सबसे पहले बीच सेंटर का निशान लगाएंगे, बीच का कुटका लगाएंगे। उसके बाद इसको बीचों बीच पे आस्तीन पे आपको रख देना है। और इसको हम जैसी ये कटी है गुलाई में ऐसे ही हम इसको जड़ लेते हैं। इसकी सिलाई बिल्कुल गोल लगाना है आपको, क्योंकि जैसी सिलाई लगाएंगे वैसी ही डिज़ाइन निकल के आएगी। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। बाकी इसके अंदर का जो मार्जिन है इसको काट देंगे, हाफ पैर का ही रखेंगे।
उसके बाद इसमें किनारे किनारे पे हम कट लगा देंगे ताकि ये डिज़ाइन पलटने में कोई भी प्रॉब्लम ना हो, आसानी से ये पलट जाए और बैठ जाए, वरना ये बैठेगी नहीं अगर आप कट नहीं लगाएंगे तो। उसके बाद हमको इसको पलट लेना है। चाहे तो आप इस पर प्रेस लगा लें, चाहे तो नाखून लगा लें। तो इतना काम कंप्लीट होने के बाद अब हम एक डोरी बनाएंगे, थोड़ी सी चौड़ी। ये डोरी जो है देखिए इतनी है, यानी कि दो सूत की है। तो ऐसे ही आपको सीधी सिलाई सिंपल सा बना लेनी है, सलवार के कपड़े की बनाना है जो कि कंट्रास्ट में होगी। उसके बाद इसमें मार्जिन नहीं रखा जाता, इसमें आधे पैर का ही मार्जिन रखेंगे। ये बिल्कुल मतलब पुंगल रहेगी, ये मोटी नहीं रहेगी, अंदर साइड में नहीं होती डोरी, बोची नहीं रहेगी। उसके बाद इसको हम पलट लेते हैं। तो इस तरीके से बहुत ही सिंपल तरीके से आप इसको पलट सकते हैं। तो इसी तरीके से आपको डोरियां पलट लेना है। उसके बाद हम इसको लगाएंगे, तिरछे में हमको लगाना है इस तरीके से। ये देखिए तीन डोरी इधर साइड से आई हैं और तीन डोरी हमारी इधर साइड से आएंगी, लेकिन जाल बना के ये अटैच होंगी, ऐसे ही इसको नहीं रखना है। तो इस तरीके से आएंगी। अब हम इसको सबसे पहले जड़ते हैं और इसमें जाल किस तरीके से बनेगा तो वो भी देख लीजिएगा। तो इस तरीके से आपको रख लेना है, बराबर रखना है, जस्ट जैसी है बिल्कुल ही सेम बराबर में। पुंगल डोली बनाने का मतलब यह है कि इससे जो है मोटापन नहीं होगा सिलाई लगाते समय, जो डोरी जड़ते समय, और हमारे मोती वगैरह भी आसानी से टक जाएंगे। तो देखिए यहाँ पर आए, अब हमको जाल बना लेना है। तो देखिए एक हिस्सा हमको इस तरीके से रखना है।
और दूसरा हमको इसके ऊपर ऐसे निकालना है। तीसरा हमारा सही है बिल्कुल रखा हुआ। इसी तरीके से हमको इसको जड़ लेना है। तो ये हमारी कुछ डिज़ाइन है और इसका जो फालतू का एक्स्ट्रा डोरी है इनको कट कर देना है। बाद में चाहे तो रुपए से इन डोरी को और ज़्यादा टाइट मतलब मजबूत कर सकते हैं आप। इतना काम कंप्लीट होने के बाद हम, हम ताल काट लेंगे। ऐसे ही दोनों बाजू आपको डिज़ाइनदार बना लेनी है। अब हम मोती लगाते हैं। तो देखिए मोती लगाने के बाद हमारी डिज़ाइन कुछ इस तरीके से आई है। तो जिस तरीके का आपका सूट हो उसी तरीके के मोती लगाना है। तो दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पे पहली बार आए सब्सक्राइब कर बेल आइकन पे ज़रूर क्लिक कर लें।